हेलो दोस्तो स्वागत आपका एम्रोज इंशिटूट के यूटूब चैनल पर एक बार फिर से दोस्तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं कंप्यूटर हाडवेर में हाड़िस से लेटेड कुछ एर्रस के बारे में दोस्तो आप सोच रहे होंगे कि मैंने मास्क क्यों पहना ह आप जाएए क्योंकि इससे आप भी रहेंगे और आपके फैमिली मेंबर्स भी सेफ हैं में दोस्तो क्योंकि दोस्तो किसी करना जान है तो जहान है चलिए स्टाट करते है आज के मारी वीडियो कर दो दोस्तों क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने CPU के स्टार्ट किया हूँ और CPU स्टार्ट होने के बाद यह error आपके सामने आ जाए या इस error की जिगह यह error आपके सामने आ जाए या इस error की जिगह यह error आपके सामने आ जाए या इस error की जिगह यह error आपके सामने आ जाए तो दोस्तों इन सभी errors के आने पर या इन में से किसी भी error की आने पर आपको क्या करना होगा क्या आपको पता है इस condition में क्या करना चाहिए जुश्तों इन सभी errors में या ऐसी errors के आने पर आपको करना क्या है आपको अपनी Hardist में लगने वाली दोनो Cables data cables और power cables को निकालना है और निकाल कर वापिस लगा देना है जैसे आपने निकाली है सेम वैसे उन cables को आपको लगा देना है हो सकता है आपके problem solve हो जाए अगर मान लिजिए आपके problem solve नहीं है तो उस power cable को निकाल कर वैसे ही power cable दूसरी आप उसमें लगा कर देखें 99% cases में आपकी जो problem है वो solve हो जाएगी तो दोस्तो देखा मैंने कितनी easily इस problem को solve कर दिया दोस्तो 99.9% cases में ऐसे errors आने पर hardest की ही problem होती है जिसमें आपको सिर्फ hardest में लगने वाली दोनों cables means data cable और power cable को सिर्फ निकालना है और वापिस लगा देना है और अपने CPU को start कर देना है तो दोस्तो कैसे लगे आपको हमारी ये वीडियो अगर ये वीडियो अच्छी लगे है तो प्लीज इस पर like करें comment करें और जादा से जादा लोगों को साथ इसको share करें और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बने रहें Amroj Institute के YouTube चैनल के साथ हम आपके लाते रहेंगे और मज़धार वीडियो दोस्तो have a good day बाइ बाइ टेक किया